नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आकर्ष जीएस रिसर्च सेंटर में। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे एक class 12th Bihar board 12th rainbow का एक बहुत सुंदर एस्से है, IDEAS That Have Helped Mankind, जिसे बर्ट्रेंड आर्थर विलियम रसल के द्वारा लिखा गया है। यह एक एस्से है और बहुत ही शानदार एस्से है दोस्तों। इस पर हम चर्चा करेंगे आज के इस, अ, सेशन में। आप सभी लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, सबसे पहले हम IDEAS That Have Helped Mankind, जो विचार जिसने मानवता को, मानवता को सहायता किया है, है ना, उस, उसके बारे में है। वैसे विचार जि, जि, जिसने मानवता को सहायता किया है उस पर चर्चा करेंगे। और ये जो है Bertrand आर्थर विलियम रसल के द्वारा लिखी गई है। और, आ, Bertrand Russell जो है उनका जन्म जो है 1872 में हुआ था, जैसा कि आप देख रहे हैं, और मृत्यु जो हुआ था वो 1970 में हुआ था। जैसा कि आप देख सकते हैं कि Bertrand आर्थर विलियम रसेल का जन्म जो है 1872 में और मृत्यु जो है 1970 में हुआ था। एक चीज़ और मैं क्लियर कर दूं कि ये एक British philosopher थे, he was a British philosopher. जैसा कि आप देख सकते हैं कि he was a British philosopher, historian भी थे, एक इतिहासकार भी थे, एक British philosopher थे। क्या थे दोस्तों? तो ये एक British philosopher थे, जैसा कि आप देख सकते हैं, और एक इतिहासकार भी थे, mathematician भी थे, एडवोकेट फॉर सोशल रिफॉर्म और, अ, सामाजिक सुधार के लिए जो है इन्होंने प्रयास किया। एक पैसिफिस्ट भी थे, शांतिवादी भी थे और प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट भी थे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट थे, जिसे रैशनलिस्ट का मतलब होता है तर्कवादी, एक प्रमुख तर्कवादी थे और ट्वेंटी सेंचुरी का जो है वो प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट थे और प्रोलिफिक राइटर थे। प्रोलिफिक राइटर का मतलब होता है कि विपुल, विपुल जो है लेखक थे। आ, एक कह सकते हैं he was also a commentator on a large variety of topics. वह कई प्रकार के विषयों पर टिप्पणी करते थे, है ना। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कितनी शताब्दी के कवि ये, ये जो है रैशनलिस्ट थे, तो ये 20वीं शताब्दी के थे। तो कई बार पूछा जाता है कि यह जो, अ, Bertrand आर्थर विलियम रसेल जो थे वो क्या-क्या थे, तो फिलोसफर थे, हिस्टोरियन थे, mathematician थे, पैसिफिस्ट थे, प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट थे, प्रोलिफिक राइटर थे, तो और कमेंटेटर भी थे। कई सारे, अ, विषय पर जो है, डिफरेंट टॉपिक्स पर जो है, वैरायटी ऑफ टॉपिक्स पर जो है वो, अ, कमेंट टिप्पणी करते थे।
तो इनको और बेहतर से समझने का हम प्रयास करते हैं। His comments on sex, marriage, politics, religion, science, psychology, philosophy, socialism, education, Christ, Marx, Buddha and host, host of other topics are pithy and full of contour. मेरे कहने का मतलब है कि अलग-अलग टॉपिकों पर इन्होंने जो है अपना टिप्पणी किए हैं, बहुत सारी बातें कहे हैं, जैसे सेक्स हो गया, विवाह हो गया, राजनीति हो गया, धर्म विज्ञान हो गया, धर्म हो गया, विज्ञान हो गया, मनोविज्ञान हो गया, दर्शन हो गया, समाजवाद हो गया, शिक्षा हो गया, है ना, मार्क्स हो गया, बुद्ध हो गया, और बहुत सारे, अ, विषय पर उन्होंने जो है अपनी टिप्पणियाँ जो है, अ, टिप्पणियाँ जो है की है, अर्थपूर्ण टिप्पणियाँ की है और एक अष्ट, अस्पष्टवादी, अ, से भरा हुआ है। In 1950 Russell was awarded Nobel Prize in literature. मैं आपको बता दूं 1950 में Bertrand Russell को जो है, अ, नोबेल पुरस्कार, अ, दिया गया। रसल जो है वो साहित्य का नोबेल पुरस्कार इन्हें दिया गया साहित्य में। In recognition of his varied and signific-, significant writings, उनकी विविध और महत्वपूर्ण लेखन के लिए जो है इन्हें दिया गया। In which he champions humanitarian ideals and freedom thought, जिसमें मानवीय आदर्शों और विचारों की स्वतंत्रता का समर्थन करते हैं। मतलब मानवता के बारे में बहुत ज़्यादा लिखते हैं और ख़ास करके इनके विचारों में स्वतंत्रता है, फ्रीडम है। ऐसा नहीं है कि अब इनका विचार किसी चीज़ से बंधा हुआ है। किसी भी टॉपिक पर ये फ्रैंकली बोलते हैं, कमेंट करते हैं और, आ, प-, बहुत सारी चीज़ों पर इन्होंने बोला है और 1950 में इन्हें जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है, तो साहित्य के लिए ही दिया गया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसा कि आप जानते हैं कि as one of the world's best known intellectuals, दुनिया के सबसे प्रसिद्ध बुद्धिजीवियों में से एक थे। ऐसा नहीं कि मतलब, अ, बुद्ध, बहुत सारे बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल्स हैं, उसमें से एक थे Bertrand Russell. Russell's voice carried great moral authority. Russell की बात में महान नैतिकता झलकती है। देखा जाए तो मोरालिटी की बात करते हैं, मो-, मोरल बींग्स की बात करते हैं, मोरालिटी की बात करते हैं, और इनकी अगर बात को देखें तो ग्रेट मोरल अथॉरिटी झलकती है इनकी बातों में। He was original and provocative in his attitude. वो अपने दृष्टिकोण में मूल और उत्तेजक प्रेरित करने वाले थे। मतलब मोटिवेशन, मोटिवेशन लाना, इंस्पायरेशन लाना, अपने, अपने उस, अ, प्रतिभा से, अपने एटीट्यूड से, उनका जो दृष्टिकोण था, उनका जो नज़रिया था कि, किसी भी चीज़ को देखने का, बिल्कुल बहुत ही, अ, शानदार, जानदार था और प्रेरित करने वाला था, इंस्पायर या मोटिवेट करने वाला था। और कह सकते हैं ये जो है ओरिजिनल था, ऐसा नहीं किसी से कॉपी करके ये अपना जो है थॉट जो है अपने हिसाब से देते थे और बिल्कुल जो है प्रेरित करते थे लोगों को। And clear and forceful in his style, अपनी शैली में अ-, स्पष्ट और प्रबल थे, ऐसा नहीं कि वो जो है दबे हुए किन्हीं चीज़ों से। His writings, उनकी लेखनी emphasize reason, intelligence, human happiness, peace and liberty. अगर देखा जाए तो उनकी अगर देखा जाए तो वो जो है तर्क, बुद्धिमत्ता, मानवीय खुशहाली, सिद्धि, शांति और स्वतंत्रता पर जोर देती है। इनका जो भी तर्क अगर देखा जाए तो जो तार्किक बातें करते हैं और ये खास करके ह्यूमन से रिलेटेड जो है खुशहाली और शांति और स्वतंत्रता पर ये ज़्यादा जोर देते हैं। इनकी कुछ रचनाओं की बात की जाए, his major works include देखा जाए तो उनकी प्रमुख रचनाओं में शामिल है history of western philosophy, history of western philosophy, human knowledge, its scope and limits, authority and individual, has man a fact and fiction. इनके जो ये सारे के सारे वर्क्स हैं, history of western philosophy, human knowledge, its scope and limits, authority and the individual, has man a fact and fiction, my philosophical development, conquest of happiness, marriage and morals, roads to freedom in praise of idleness, why I am not a Christian. ये जो है इनके सारे जो हैं वर्क्स हैं, इसमें से वर्क्स एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं। तो चलिए जो है इनके पैराग्राफ को हम एक्सप्लेन करने का प्रयास करते हैं। एक एक पैराग्राफ को लाइन बाय लाइन हम एक्सप्लेन करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो है इनका जो आ, पिक्चर है देख सकते हैं आप, Bertrand Russell का पिक्चर है। आ, सिर पर जो है इनके सिर पर जो है चश्मा लगाए हुए हैं, देखिए कैसे हैं। और इस प्रकार से इनके जो है पैराग्राफ को, इनके इस एस्से को, ideas that have helped mankind, वो विचार जो मानव को सहायता किया है उन विचारों की बात करें, कैसे विचार जो है मानवता को, मानव को सहायता किया है उसके बारे में चर्चा करेंगे। पहला जो पैराग्राफ है, before we can discuss this subject we must form some conception as to kind to the kind of a fact that we consider a help to mankind. इससे पहले कि हम इस विषय पर बात कर सके हमें अवश्य कुछ अवधारणा बनानी पड़ेगी। हम अगर इस विषय पर बात करना चाहते हैं, वो विचारे जिस जिसने मानवता को सहायता किया है, उन विचारों पर बात करने से पहले यहाँ पर जो रसेल हैं वो कहते हैं कि हमें सबसे पहले जो है एक अवधारणा कॉन्सेप्शन बनानी पड़ेगी। एज अब एक प्रभाव के रूप में कि जिसे हम लोग एक प्रकार से मानवता की मदद करना समझते हैं उसको। Are mankind helped when they become more numerous. यहाँ लेखक कहते हैं क्या मानवता को तब बल या मदद मिलेगा जब वो अधिक संख्या में हो जाए। मतलब यहाँ पर लेखक ये कहते हैं कि मानवता को तब जो है मदद मिलेगा जब वो अधिक संख्या में हो जाए। और when they learn to enjoy a greater diversity of experiences, या तब जब जब उसमें पशु जैसी प्रवृत्ति कम हो जाए। मतलब जो इंसानों में मानवता को सहायता कम मिलेगा जब उसमें पशु जैसी प्रवृत्ति कम हो जाए, उसमें पशु वाली प्रवृत्ति कम हो जाए तब मिलेगी, या और when they become less like animals and when they become happier, या तब जब वो खुशहाल हो जाएंगे तब उन्हें सहायता मिलेगी। और when they come to know, know more और they become more friendly to one another, या तब मिलेगी जब वो, यह जो, अ, कृति है बहुत ही शानदार कृति है जो कि Bertrand Russell के द्वारा लिखी गई है। महान अनुभवों के विविधता का लाभ उठाना सीख जाएं। जब जो मानव है वो महान अनुभवों का अगर वो, अ, लाभ उठाना सीख, सीख जाए, और when they come to know more, या तब जब वो ज़्यादा जान, जानने लगे, और when they become, when they become more friendly to one another, जब या जब वे एक दूसरे के लिए अधिक अनुकूल हो जाए। I think, मुझे लगता है, ऑल these things, ये सारी चीज़ें कम इनटू our conception, हमारे सोच अवधारणा में आती है। जितनी भी बातें हमने की वो सारी की सारी चीज़ें हमारे कॉन्सेप्शन में आती है, हमारे सोच में आती हैं, सोच में आती है। And I will say a preliminary word about them, और मैं प्रस्तावना के रूप में इन सब पे कुछ कहूँगा। ये पैराग्राफ फर्स्ट था दोस्तों। सेकेंड पैराग्राफ को हम एक्सप्लेन करते हैं। The most indubitable, indubitable respect in which ideas have helped mankind is numbers. निसंदेह सबसे अच्छी पहल जिससे मानवता की मदद की है इंसान की संख्या है। इंसान की संख्या ने जो है मानवता को मदद की है। यहाँ दूसरे पैराग्राफ में निसंदेह जो है लेखक कहते हैं कि इंसानों की मदद जो की है वो मानवता की जो मदद की है वो क्या है, संख्या है। There must have been a time, एक अवश्य ही समय रहा होगा, when Homo sapiens was a very rare species, जब मानव जाति एक अति दुर्लभ प्रजाति रही होगी। Subsisting pre, pre, precariously in jungles and caves, terrified of wild beasts, जंगली जानवरों से डरे हुए जंगलों और गुफाओं में खतरनाक ढंग से निर्वाह कर रहे होंगे। कभी कहते, यहाँ लेखक कहते हैं कि एक ऐसा समय रहा होगा कि जो मानव जाति एक दुर्लभ प्रजाति रही होगी और उस समय में जो है जंगली जानवरों से इसे बहुत ज़्यादा डर लगता होगा। ये खतरनाक ढंग से अपना जीवन व्यतीत करते होंगे। गुफाओं में, जंगलों में जब रहते होंगे तो इन लोगों को जंगली जानवरों से बहुत डर, डर, डर लगता होगा। Having difficulty in securing nourishment, है ना, पोषक तत्व हासिल करने में कठिनाई होती रहो, रही होगी। ऐसा नहीं है उसके पोषक तत्व को प्राप्त करने में बहुत ज़्यादा समस्याएं होती रही होगी। At this period the biological advantage of his greater intelligence, which was cumulative because it could be handed on from generation to generation. यहाँ लेखक कहते हैं इस काल अवधि में उनके प्रचंड बुद्धिमानी के जैव वैज्ञानिक लाभ जो संचयी था, क्योंकि ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित कर बचाया जा सकता था। मतलब जो उसके अपने एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जो भी गुण मिले होंगे उस गुण के आधार पर जो है उनका जो पीढ़ी जो है बेहतर होता होगा। Had scarcely begun to outweigh the advan-, disadvantages of his long infancy, his lessened agility, agility as compared with monkeys, and his lack of horse-hide protections against cold. यहाँ लेखक कहते हैं जो उसके मानव के लंबे समय तक लड़कपन में रहने, बंदरों जैसे फुर-, फुर्तीले न होने और उनके पास ठंड से बचने के लिए रोएदार बाल न होने के कारण कठिन हो गया हो गया। मतलब उस समय में जो है बंदर के जैसा इस सबके शरीर नहीं था और उसके जैसा फुर्तीला न होना, तो ठंड से बचने के लिए भी जो है ये जो है बच पाना कठिन, बच पाना कठिन हो गया। इन those days, उन दिनों, the number of men must certainly have been very small. उन दिनों इंसानों की तादाद अवश्य बहुत कम रही होगी। The main use to which, जिसका मनुष्य संख्या का मुख्य उपयोग थ्रू आउट द एजेस, उसे पू-, उस पूरे काल में man, men have put their technical skill has to, has been to increase, has been to increase the total population. मनुष्य ने अपनी यथा कौशल जनसंख्या बढ़ाने के लिए किया। I do not mean that, मेरा ये हरगिज मतलब नहीं है कि this was the intention, ये उनका यही उद्देश्य था। But it was in fact the effect, पर वास्तव में यही प्रचलन में था। If this is something to rejoice in, अगर यह कुछ आनंददायक है, then we have occasion to rejoice, तो हमारे पास आनंदित होने का यही अवसर था। अब चलिए पैराग्राफ थर्ड में चलते हैं। We have, we have also become in certain aspects progressively less like animals. कुछ मामलों में हम लोग जानवरों से बाजी मार गए हैं। मतलब यहाँ पर लेखक कहते हैं कि कुछ मामलों में हम जानवर से आगे निकल गए हैं। I can think in particular of two respects. First, that acquired as opposed to Opposed to conge- congenital skills play a continually increasing part in human life, and secondly, thought for thought more and more dominant impulse. In these respects we have certainly become progressively less like animals. कुछ मामले में हम लोग तो जानवरों से बाजी मार गए, आगे निकल गए हैं, लेकिन विशेष रूप से मैं दो मामलों में इसे सोच सकता हूँ। पहला, पैदाइशी गुण के विपरीत अधिग्रहित गुण। लेखक के अनुसार वो दो क्षेत्र जिसमें मनुष्य ने जानवरों से बाजी मार ली है, उसमें पहला है मनुष्य में अधिक अधिग्रहित गुण, यानी वह गुण जो सीखने से आती है का होना, जबकि जानवर में जन्मजात गुण पाई जाती है। कभी यहाँ लेखक कहते हैं कि मनुष्यों में ऐसे गुण होते हैं, सीखने का गुण होता है, लेकिन जानवरों में नहीं होता, क्योंकि उसके पास जन्मजात गुण अधिक पाया जाता है, लेकिन मनुष्यों में जो है जन्मदा जन्मजात गुण कम पाए जाते हैं और वो सीखते सीखने वाले गुण जो हैं अधिक पाए जाते हैं, है ना। तो कह सकते हैं कि एक्वायर्ड किए जाते हैं। ज़्यादातर मनुष्य जो है अपने गुण को क्या कहते हैं, एक्वायर्ड करते हैं, लेकिन जानवर जो है एक्वायर्ड नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उसके अंदर में ज़्यादातर जन्मजात गुण पाए जाते हैं। अगर हम बात करें, कौशल वह गुण है जो सीख कर आता है। यहाँ लेखक कहते हैं कौशल ऐसा गुण है जो सीख कर आता है, है ना। लोग सीखते हैं कौशल को, मानव जीवन में अहम भूमिका निभाती है। यह जो है कौशल जो है वह गुण है जो सीख कर आती है और ये मानव जीवन में अहम भूमिका निभाती है। एंड सेकेंडली, दूसरी चीज जो है that for for thought, for thought more and more dominant impulse, और अग्र चिंतन, सोच समझ कर किया गया काम बिना सोचे समझे किए काम से अधिक हावी होता है। मतलब सोच समझ कर किया गया काम जो है बिना सोचे समझे से बहुत अधिक हावी होता है। In this respects we have certainly become progressively less like animals. इन मामलों में हम लोग जानवर से, जानवरों से भी बाजी मार गए हैं। तो जैसा कि देख रहे हैं इन पैराग्राफों के माध्यम से यहाँ पर लेखक जो हैं जानवर में और मनुष्य में अंतर बता रहे हैं, कैसे हम जानवरों से अलग हैं। कुछ चीज़ों में हम लोग जानवरों से आगे निकल गए हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में जानवर हमसे आगे निकल गए हैं। यहाँ कहते हैं लेखक, एज टू हैप्पीनेस, जहाँ तक खुशी की बात है, I am not so sure, मैं उतना आश्वस्त नहीं हूँ। Birds it is true die of hunger in large numbers during the winter. ये सच है कि चिड़ियाँ भूख के कारण ठंडी के दिनों में अधिक संख्या में मरती है। मतलब लेखक कहते हैं कि ठंड, ठंड के दिनों में जो है चिड़ियाँ हैं, पक्षियाँ जो हैं भूख के कारण बहुत अधिक संख्या में मरते हैं। If they are not birds of passage, अगर वे घरेलू चिड़ियाँ न हो तो, घरेलू चिड़ियाँ नहीं मरती है। बाहरी अब अगले एपिसोड में देखेंगे दोस्तों, धन्यवाद।